आज हम बात करने वाले हैं tolpidol D tablet के बारे में। आज हम जानेंगे कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है, इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसके डोज किस प्रकार से लेने होते हैं, किन लोगों को यह टैबलेट नहीं दी जाती है। पूरी और सही जानकारी आपको इस वीडियो में इस टैबलेट के बारे में मिलने वाली है। आइए आपको सबसे पहले बता देते हैं इस टैबलेट में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इस टैबलेट के अंदर टोलपेरिसोन 50 एम जी होता है। बात कर लेते हैं कि किन लोगों को इस टैबलेट को नहीं दिया जाता है। तो यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है या नहीं है, इसे लेने से पहले अगर आपको कोई मेडिकल समस्या या डिसऑर्डर है तो आप अपने डॉक्टर को बताएं। आपको अपने डॉक्टर को उन अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना है जो आप इस दवाई को लेने से पहले से खा रहे हैं या लगा रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श यानी कि सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। अब आपको बता देते हैं कि कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। तो tolpidol D tablet एक मसल रिलैक्सेंट है जो मांसपेशियों में जकड़न को कम करके काम करता है और इस प्रकार से इनमें दर्द और असुविधा को काम करता है, यानी मांसपेशियों में जो दर्द होता है और उसमें जो असुविधा होती है उसको कम करके ठीक करता है। यह सब मिलकर मूवमेंट को आसान बनाते हैं और tolpidol D tablet बिना किसी समस्या के आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को करने में मदद कर सकता है। कुछ अध्ययनों से पता चला है कि यह अगर tolpidol D tablet को सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाए तो डाउजीनेस कम हो सकती है। डॉक्टर द्वारा दवा को बंद करने की सलाह देने, देने तक दवाई जारी रखें, मतलब जब तक डॉक्टर आपके मना ना करें तब तक इस दवाई को लेते रहें, तभी आपको पूरा आराम मिलेगा। अब आपको बता देते हैं इस टैबलेट को लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो इसको लेने के बाद आपको बहुत अधिक नींद आ सकती है, थकान महसूस हो सकती है, मुंह में सूखापन होने लगे, मांसपेशियों में कमजोरी हो सकती है, मिचली आने मिचली यानी उल्टी जैसा मन हो सकता है, उल्टी आ सकती है, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे। तो आप तुरंत समझ जाएं कि ये टैबलेट आपको सूट नहीं कर रही है और तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें जिसने आपको ये टैबलेट दी है। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की पूरी और सही जानकारी हिंदी में आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आते रहते हैं। हम अपने चैनल पर किसी भी प्रकार का कोई प्रमोशन नहीं करते हैं। इस दवाई के बारे में भी हमने जानकारी देने के लिए किसी कंपनी या ब्रांड से कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा नहीं लिया है। आप भी चाहते हैं दवाइयों से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी हिंदी में पाना तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई दवाई की सही जानकारी के साथ। Thank you so much.